है आज आज हम लोग ग्लास ब्रेज एक्स्प्लोर करने आये हैं आज दिन रभी बार है और सुबह के दस बज रहे हैं आप यह देखो यह टिकट की लंबी लाइन है अभी मैं आपको बता दू यह यह टिकट काॉंटर जो हैं दस बज़े से खुलती है और यह लाइन देखो काफी जादा लंबी है तो चलिए हम लोग वेस लाइन में लगते हैं और मैं भी टिकट लेने का कोशिस करता हूं और आ आपको फिर बताता हूँ कि आपको कितने देर में टिकेट मिलती है तो फिर आपको मैं अपडेट गोता हूँ इसका तो आज हम लोग आए हैं राजगीर का नेचर सफारी और सबसे बड़ी बात मैं यहां बता हूँ आपको इंट्री टिकेट लेने के लिए बहुत मसक्कत करना पड़ेगा बहुत जादा बहुत जादा आपको तीन से चार घंटे आपको लाइन में लगना पड़ेगा तभी आ अंट्री टिकेट है और सारी टिकेट जो जितने भी है सब अंदर मिलेंगे तो इस टिकेट के लिए मैं कल भी आया था लॉटके गया फिर आज आया एक अंकल ने फिर हम लोग की हल्प की तब जाए के लाइन में लगे थे तब उनको फाइनली सवाई 11 बज उनको टिकेट म है लगना पड़ेगा ताभी तो मैं यहीं कि आप लोग जितना मतलव अगर आजगीर भूमने आ रहे हो तो सबसे अरली मौर्निग आया करो और अगर अगर ग्लास पृस शुग मॉनिग हो आप नहीं पड़ेगा वापस लटना पड़ेगा और अगर जितना सुब आ सकते ल तो ग्लास बेज आदे गंटे के लिए बंद कर दिया था पता नहीं अभी स्टार्टे की नहीं अब अदर जाते देखते हैं उसके बाद फिर आपको अपडेट देता हूं तो गाइज अभी आप देख लो टिकेट तो ले लिये हैं अब लाइन में खड़े हैं बस के इनतिजार में तो थोड़ा सा तो यार अच्छा होना चाहिए सुविदा अब सारे लोग लाइन में खड़े हैं पीछे भी मेरे बहुत बड़ा लाइन है तो यह सब का सुविदा ह बैट तो गए हैं बट हम लोग को सीट नहीं मिला है इस बस में 24 लोग बैटते हैं तो आधा लोग तो भी आईपी लोग के बैट जाते हैं हम लोग बचे या मादिमी तो इसलिए यह सब चीज हों का ध्यान रखना यार जो आप घुमने आरो ग्लास ब्रेज तो गाइस हम लो अंदर जाना अलग अलग टिकट अपको मिलेगा तो अंदर चलते हैं और देखते हैं कि क्या करें अंदर गाईज आज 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 कि अज़र आज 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 में सबसे पहले में ग्लास बेज का टिकट कटा लिया हूं और वन फिंटी फाइव इसका है तो अबहुंत इंदर आज जाएगा अभी मैं को सब्सक्राइब कि ए घुमना नहीं तो आपको दिक्कत होगा टाइम बहुत अगा याज सो गाइज इंटरी के साथ ही मैं देख सकता हूं कि यहां ट्रिंकिंग वाटर और ट्वालेट की काफी अच्छी व्यवस्ता की गई है गाइज आप देख सकते हो यह पाथवे है और इधर देखो तो जंगल और पीछे पहाड़ और अगर मैं राइट दिखाऊं तो जंगल और पीछे पहाड तो मस्त वाला नजा रहा है नेचर सफाइडी गुमने के लिए तो गाइज यह देखो यह नाया पोस्स दे रही है तो आके आप फोटो किछा सकते हो पोस्स दे सकते हो तो आप पाथ पे आपको गित्टी नूमा मिलेगा जो कि काफी एडवेंजरस है ऐसे रोड पे हम लोग जनरली चलते नहीं बट आज नेचर सफारी में लोगों को चलने का मोका मिल रहा है यही अंदर कवे चलते हो पर और देखते हैं ग्लास ब्रीज पर यह मेरी पहली कदम है फाइनली गाइस सच पर हमारी यह पहली कदम है इस देख लो यह भी ग्लास काई बना हुआ है अब लोगों के साथ एक और बात मैं में एक दिन में 800 लोगों के ही टिकेट करते हैं कुछीज दिधन है तुछीज़ बखनो घर लुचा कुछी देखी अरा है वाव दिली द लुटी रखनास नहां मिल एक का अधनी कि तो फाइनली गाइस ग्लास ब्रिज पर हम लग चड़िये गया हैं आखिरकार सुबर साथ बरसे में सकत कर रहे हैं और अभी ऑल्मस्ट दो बज रहे हैं और यार ग्लास ब्रिज पर घुमने के लिए हर जगा लाइन में लग लग के दिमाग ख़़ा वोगे इस ग्लास दिख रहा है जो काफी अमेजिंग व्यू देख रहा है तो अपना एक्सपीरियेंस एयर करेंगे एक्चुली हम लोग वा सोल बैंकर है और पतना से आये हैं राजगीर भूमने के लिए और वन अब देबेस्ट एक्सपीरियेंस हम लोगोंने अब भी यहां पर इन्जॉइए किया और अब ये मेरे साथ बूलन है सोनु है ढाइया है और पीछे में पंकत जहा है और यह कमला कान थे सा कुला करते हैं सब लोग 》 सब लोग्वरेंट लिफ्रेंट इसफ्रू से बिलong करते हैं बट एक साथ यहां पहली बार राजगीर में और बहुत अच्छा लग रहा है किसा लगा गर्मी कासा है कर बहुत जादा है लेकिन एक मज़ा आया इतना कि मतलब एक घंटे देर घंटे तक हम लोग सी तेस्ट हो रहा था हम लोग भी चार घंटे से लाइन में लगे वे तब जाके हम लोग वो पॉर्चुनेटली अगर सपोस करें कि आपको कितनी भी मिनत करनी पले उसके बाद अगर अगर एक्जिकूशन आपका खिलियर होता है अगर आपने जिस चीज के लिए आपने मिनत की है और यहां पर आये हैं देखने के लिए तो फाइनली हम लोग इस ग्लास ब्रीज के प पर शुचा भी नहीं थाम लोगों ने कैसा कुछ हो सकता है यहां पर इस तरह एक्स्पेरियंस है काफी अमेजिंग एक्सपेरियंस धीरे गाईज आइज अच्छली मैं बिहार डेवलप कर रहा है और बिहार टूरिस्स्ट टूरिजम जो हो रहा है वह काफी डेवलप हो र अभी ग्लासवीज बना रहे हैं इसके अलाबा भी यहां पर कुछ अभी काफिसर्ट टूर्ट कर रहे हैं रोट की डेवलप्मेंट है यहां सबसे अदा तो कनेक्टिविटी है इसली हम लोग यहां तक पहुंच नहीं है ठीक है थोड़ी सी दिक्कते आई है विकास अभी बहुत अच्छा लगेगा वन अब बीटिफुल नेचर नेचर को जरूर विजिट करें एक बार जरूर विजिट करें ठीक है गाइस तो भाईया लुक्स एक्सपीरियस ले लिए ठांक्यू भाईया और गाइस फिर सुमें बोलना चाह रहा हूं वियर प्राउड आफ आर अबजाब एक हरा एक हैपनों यह पतना पीज है जब हो गाइज आचली विच्वेस्टीए हो कि अपना जो यह पतनायटिश का पिर है यूटूब में आप जाएंगे दपटनाइट के नाम से है इसको ब्लॉग को सब्सक्राइब करें और लाइक करें यहां पर आपको यहां मिलेंगी और फुचर में भी आपको नएनी वीडियो मिलते ही रहेंगी तो थैंक्यू भाईया लोग मुष्या थार्शक्ष एल्डेंगी नएंगे और लूगमें दोगिए प्रिम्नाइब करनाओ करें दोहां में भी आपको यहां प्रिम्नाइब करेंगे इसको नाम से हैं